Good evening, good evening प्यारे बच्चों, सबका बहुत बहुत स्वागत है BYJU'S Exam Prep के ऊपर। Come on dear students, join this session very very fast. Yes yes, come on come on, join this session very fast. So मैं ओंकार डियर स्टूडेंट्स आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने इस आज के सेशन में, जो कि GATE 2022 के रिलेटेड है। लास्ट के पाँच दिन है हमारे पास और डूज एंड डोंट्स के बारे में थोड़ी हम चर्चा करेंगे इस आज के सेशन में। कम ऑन डियर स्टूडेंट्स, चलो जल्दी से आ जाओ if you are there. Chandra, good evening, good evening dear. Am I audible and visible? चलो जल्दी से बता दो, जल्दी से जल्दी से बता दो, am I audible and visible to you guys? Okay, so countdown actually reach to the last five days और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये लास्ट के पाँच या चार दिन जो भी है अपने पास डियर स्टूडेंट्स GATE 2022 के लिए। बारह और तेरह, yes it is left over days और left over examination days, right? Yes yes, आज का पकड़ के चलो, चार में वही बोल रहा, चार या पांच दिन, right? Chandra, audible and visible हूं कि नहीं सबसे पहले बता दीजिएगा। Rupali good evening, Kishan good evening. सबका पहली बार तो मैं बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूँ, okay, in this session. So time में से टाइम निकाल के आप यहाँ पे अवेलेबल हो, that is a very big thing for me. Yes, जल्दी से सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है भैया, don't forget this thing, okay, don't forget this thing, right? So ये मेरे बारे में आपको पता ही है dear students, I am Onkar, having more than ten years of experience for teaching GATE and ESE, right? My area of expertise are production and uh, industrial engineering, fluid mechanics, mechatronics and robotics as well. Okay, especially मेरे मैकेनिकल के सब्जेक्ट है, बट ये इन जनरल सेशन हो सकता है बारह और तेरह तारीख को जो भी लोग एग्जामिनेशन देने वाले हैं GATE 2022 की, ओके, उनके लिए। और सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स ये चीज जरूर करनी है आपको, you have to like this session, okay, press the bell icon and don't forget to subscribe our channel. बहुत बार हम बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स सब्सक्राइब करो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये, राइट? अगर आप इसको सब्सक्राइब करते हो तो फ्यूचर में या कोई आपका सेशन मिस होता है तो डेफिनेटली डियर स्टूडेंट्स आपको हर एक सेशन एक जगह पे आपके पास मिलेगा, ओके। और not only this but real content, good quality content, practice sessions, all one stop full solution GATE and ESE examinations के लिए आपको यहाँ पे मिलेगा। So please do subscribe our channel. Thank you so much Abhishek, thank you so much. So यस, यही बात है, बिल्कुल नए अंदाज में सर BYJU'S Exam Prep आपके सामने इस पर्टिकुलर हिंदी यूट्यूब चैनल के सामने आया है dear students. So don't forget to like and share this session and subscribe our channel, right. So देखो डायरेक्टली पॉइंट पे आ जाते हैं भैया, इतना अपने पास समय नहीं है कि चीजें घुमा फिरा के बात करें। सो, आज का जो सेशन है, ऑफकोर्स डियर स्टूडेंट्स, आप हम इस सेशन को टू वे कम्युनिकेशन से आ, मतलब चैट बॉक्स से आप वहाँ से बात कीजिए मेरे साथ। ओके, सो लाइव करते इसको दोनों तरफ से। सो नॉट ओनली कि मैं खाली बोलता चला जाऊँ और आप सुनते चले जाओ, जो भी आपके पॉइंट्स है, आपके जो डाउट्स है, आपकी जो क्वेरीज है, आपको लगता है ओके कुछ क्वेश्चन पूछने, तो डेफिनेटली आप चैट बॉक्स में यहाँ पे लिख सकते हो। ओके, सो ये टू वे कम्युनिकेशन से करेंगे डेफिनेटली, राइट। लाइव बना देंगे इसको बहुत ही बढ़िया से। So yes, so yes, dos and don'ts के बारे में हम डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट डियर स्टूडेंट्स। एक बार खाली इस सेशन को गो थ्रू कर लीजिएगा, डेफिनेटली ये पाँच दिन आप हल्के हो जाओगे, right. Definitely so much pressure, tension जो भी पूरा भरा हुआ है दिमाग में, डेफिनेटली थोड़ा बहुत तो डेफिनेटली आप रिलैक्स महसूस कर पाओगे, right. So sir still marks are less in the mock test. See definitely याद रखना भैया, हम बहुत बार हर एक फैकल्टी आपको यहाँ पे आके बोलती है कि मॉक के ऊपर मत जाना भाई। ओके, अब मॉक करने का भी कोई मतलब, यस मॉक करनी है, एक दो टाइम बाउंड मॉक करनी है अभी जो करनी है ना, और उसके मार्क्स को लेके मत जाओ भाई। याद रखना मॉक टेस्ट में जो क्वेश्चन का दर्जा या लेवल जिसे बोलते हैं, डेफिनेटली GATE से 1.5 या 2x या 2.5 भाई हाई लेवल होता है। ओके, जानबूझ के वो वैसे क्वेश्चन होते हैं जिसमें डेफिनेटली आपका एक्सट्रीम प्रिपरेशन वहाँ पे लग जाए उसको सॉल्व करने के लिए। डेफिनेटली GATE याद रखना उतनी लेवल नहीं रीच करता, राइट। सो मॉक में कम है, इसके लिए कोई भी डीमोटिवेट होने की या टेंशन लेने की जरूरत भैया नहीं है। But definitely if you have the faith, okay, जो भी आपने प्रिपरेशन किया उसके ऊपर आप हंड्रेड परसेंट श्योर कि भाई जो भी किया मैंने अपनी लगन मेहनत से हंड्रेड परसेंट मेरा टू हंड्रेड परसेंट दे के किया है, तो उसके लिए चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। और स्पेशली याद रखना, लोग खाली मॉक मॉक करते रहते हैं ना, सो मॉक करके भैया लास्ट के डेज में, इन डेज में पीवाई क्यूज के ऊपर भी ध्यान देना उतना ही जरूरी है। मॉक भैया कर दिया है, अब तक दिया दस दिन पहले तक हमने वही किया है, राइट। सो डेफिनेटली ये सारी जो चर्चा है, सारी जो चर्चा है ये डूज एंड डोंट्स में डेफिनेटली हम करेंगे। आज का जो सेशन है dos and don'ts in the last four days बात करता हूं, कोई दिक्कत वाली बात मेरे ख्याल से अब नहीं होनी चाहिए। ओके, सत्यम यादव, अगर मैं हर एक का ऐसे लेके बैठता तो मैं बता सकता था, लेकिन यार आपका जो डेटा है मेरे पास अवेलेबल नहीं है, राइट। कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर, अब सिर्फ, सिर्फ ओनली फॉर्मूले रिवीजन ही करना। यस देखो मैं पॉइंट वाइज लेके आया हूँ, यहाँ पे मैं पीपीटी लेके आया हूँ, राइट। अ, जो जो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट लगते हैं डूज एंड डोंट्स के लिए वो मैं यहाँ पे लेके आया, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सो, सबसे पहली जो चर्चा होगी सो प्रिपरेशन पार्ट के ऊपर। ओके, सो प्रिपरेशन पार्ट के ऊपर मतलब ये डूज चल रहा है अपना, डूज पहले डिस्कस करेंगे उसके बाद डोंट्स डिस्कस करेंगे। सो प्रिपरेशन पार्ट में देखो, जो मैं एक पर्टिकुलर अजम्पशन लेके अगर मैं ब-, बात करूं उस पर पर्टिकुलर सेशन में, सो मान के चलता हूं कि जो भी आपने एफर्ट डाले आपके प्रिपरेशन के लिए लास्ट छह महीने एक साल जो भी, ओके, वो एकदम प्योर है, हंड्रेड परसेंट प्योर है भैया। ओके, अ, इसमें कोई भी दो नंबर या कोई भी, अ, सुपरफिशियल ऐसी चीज नहीं की है, राइट। सो अब मैं चाहता हूं कि आप जो अपने प्रिपरेशन के ऊपर जब ध्यान दे तो हंड्रेड परसेंट जो आपका फोकस होना चाहिए it should be the positive, उसके पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी की तरफ। ओके राइट, कि जितना भी किया भैया, यस मैंने बहुत ही अच्छे से किया है, ये मैं जानता हूँ, बाकी किसी को मेरे को सर्टिफाई करने की जरूरत नहीं है, आप जानते हो। तो look at the positivity of your preparation, right. इसमें कोई भी अब डाउट नहीं चाहिए कि भाई मैंने हंड्रेड परसेंट मेरा नहीं डाला है, राइट। सो नो डाउट, अब जो भी चीजें करनी थी वो हो चुकी भाई। लास्ट के पांच दिन में कोई भी अब जा, आके जाके मिराकल तो नहीं करने वाले, आज कुछ अ-, अलग सा करके भाई करना था वो कर लिया है, right. So definitely positive side देखनी है आपकी प्रिपरेशन की आपको ही। उसके बाद don't doubt your preparation, this is the second thing, right. क्योंकि आपको पता है भैया कि आपने जो किया है, मैंने तो मेरा सौ दो सौ परसेंट देख के किया है। सो डेफिनेटली नाउ अब इस पर्टिकुलर समय के अंदर, इस पर्टिकुलर चार या पांच दिन में भैया आपको जो करना है खाली बस रिवाइज करना है चीजों को। अब क्या करना है भैया, रिवाइज ही करो। ओके, एंड बेसिकली जो भी आपने शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे वो अभी काम नहीं आएंगे तो कब काम आएंगे भैया, right. So revise from your short notes, no need to go for any extra topic, any extra formulae, nothing nothing else, वो तो आपको करना ही नहीं, वो डोंट मैं भी बताऊंगा ही, राइट। और इस पर्टिकुलर समय में बात करूं ना तो आप टाइम बाउंड, ओके, मतलब ऐसा नहीं कि रोज करो, अब खाली एक ही ऐसी कुछ मॉक टेस्ट करो कि जो टाइम बाउंड परफेक्ट एकदम, एक ही, राइट। अगर आप कर सकते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो, तो जरूर कीजिएगा। Otherwise dear students that is more than enough. आपने तो अभी तक तो मॉक दे ही है, ओके, बहुत सारी मॉक आपने अब तक दी है, ओके। सो बट बस लास्ट में एक और सबसे इंपॉर्टेंटली जो भी मैं आग के नीचे से ले जा सकता हूँ वो है P Y Qs, previous year question. भैया इनको आप कितना भी मॉक दीजिए, ओके, आप मॉक टेस्ट दीजिए, कितना भी प्रैक्टिस कर लीजिए, लेकिन ये जो पी वाई क्यू जो है वो बहुत बहुत काम। ऐसा नहीं बोलता कि मैं एज इट इज कोई प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठ के आने वाला है, राइट, लेकिन ये जो है ना, ये जो गेट ने आई आई टीज ने बनाए हुए क्वेश्चन है, राइट, सो डेफिनेटली ये आपको एक, अ, डेफ-, एक आपको फॉर्मेट, ओके, क्वेश्चंस का क्रिएशन कैसा हो सकता है, राइट, ओके, एक्सपेक्टेशन कैसा है आई आई टीज के अपने स्टूडेंट्स के, अ, अ, साथ इन गेट, इस गेट पर्टिकुलर GATE एग्जामिनेशन में। सो ये आपको एक फील आ जाएगा। तो पी वाई क्यू को आप कभी भी इग्नोर हंड्रेड परसेंट नहीं कर सकते। सो इस पर्टिकुलर समय में खाली ओवरलुक कीजिएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन है, ओके, कौन सा फॉर्मूला कैसा टेढ़ा मेढ़ा करके क्या, अ, कैसे पूछा है क्वेश्चन। डेफिनेटली सो पी वाई क्यू से आपको ये इन्फॉर्मेशन जरूर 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 मिलेगी। सो सोनू सर आए हैं, Sonu sir thank you so much, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, राइट। सो राइट, ये एक चीज है। एंड बस आपको भाई मैं वही बोल रहा हूँ कि प्रिपरेशन पार्ट में अब तो ज़्यादा कोई बताने की बात है ही नहीं, आपने किया है hundred percent, दो हंड्रेड परसेंट, ओके। पॉजिटिव साइड को देखना है, कोई भी अपने प्रिपरेशन पे डाउट नहीं रखना है। एक आध टाइम बाउंड अगर आप टेस्ट देते तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट पी वाई क्यूज एक बार जस्ट गो थ्रू कर लीजिएगा, क्योंकि वही ओके आपको एक, अ, स्ट्रॉन्ग एक फीलिंग देगा कि भैया हाँ ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते तो मैं कितना रेडी उसके लिए, राइट। सो प्रिपरेशन रिलेटेड कोई अगर किसी को डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो जरूर पूछेगा। और फिर से कह रहा हूँ कि मॉक के रिजल्ट्स के ऊपर मत जाना भाई, किन किन लोग जरूर, कोई कोई लोग डेफिनेटली मोटिवेटेड हो सकते हैं इससे, हो, हो गए भी, लेकिन कुछ कुछ लोग even, even though a very, with a very good preparation कि भैया स्कोर नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए ये एक बहुत हादसे जैसा है, सदमे जैसा है। तो भैया ऐसे कोई टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ओके। सो डेफिनेटली मैं बता रहा हूँ, मॉक से कई गुना सिंपल आपका गेट का क्वेश्चन पेपर हो सकता है और होगा। ये मैं आपको मतलब हमारे बहुत सारे साल के एक्सपीरियंस के ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, राइट। सो सॉम के king, yes, right. So preparation part I hope, I hope it is clear. Very good, very good.
अब देखो हम एग्जामिनेशन GATE साल में एक बार ही एग्जामिन होती, एग्जामिनेशन होती है और जी जान पूरी मेहनत लगन ब-, ब-, अपने स्टूडेंट लोग लगा देते हैं इसके पीछे। ओके, तो मतलब भैया एग्जामिनेशन ही मतलब खाली प्रिपरेशन, ओके सिलेबस किया यह सब हो गया, अ, मैं अब रेडी हूँ, जस्ट मुझे अब जाके एग्जामिनेशन देनी है, लेकिन उससे पहले कुछ एक्सटर्नल जो, अ, जो अफेक्ट करने वाले ये एजेंट्स है ना, जैसे क्या आप खाते हो, क्या पीते हो, राइट, अ, क्या एक्टिविटीज़ करते हो इन पर्टिकुलर एग्जामिनेशन जब नज़दीक आती है भैया, राइट, जब जो जस्ट दो तीन दिन बचे हैं, तो डेफिनेटली इतनी साल की जो हमने जो मेहनत की है, राइट, वो अल्टीमेटली कुछ फ्रूटफुलनेस की तरफ जाए, तो उसके लिए कुछ ना कुछ चीज़ों में खुद को बाउंड करना ज़रूरी है, राइट, क्योंकि अपनी अल्टीमेटली वहाँ पे जो तीन घंटे में परफॉर्मेंस रहेगी वही अपना ये साल भर का जो आपने किया है, ओके, उसका जो नतीजा है वो तय करने वाली। तो भैया याद रखना, सो खाने पीने के मामले में भी ये देखना बहुत ज़रूरी है कि लास्ट के दिनों में, राइट, खाने के रिलेटेड या फिर खाने की वजह से ऐसा कुछ ना हो जाए कि जिसकी वजह से मेरा, मेरे प्रिपरेशन के ऊपर या अल्टीमेटली मेरे एग्जामिनेशन के ऊपर इसका कोई गलत इम्पैक्ट हो जाए, राइट। सो डेफिनेटली ये अगर बात करनी तो उस, आप उतने तो इंटेलिजेंट हो ही भैया, राइट, कि कौन सा फूड इस समय में लेना चाहिए, right sir. So light food and healthy food consume करिएगा भैया, राइट, कि जो आपको हंड्रेड परसेंट एनर्जी दे, हंड्रेड परसेंट स्टेमिना दे और आपकी बॉडी को बहुत अच्छी तरीके से रखे इन पर्टिकुलर डेज में भाई। उसके बाद कोई बताने की ज़रूरत मुझे नहीं लगती। सर एप्टीट्यूड में अराउंड एट मार्क्स सकता है, यस यस, एप्टीट्यूड आप च-, मान के चलो, यस यस, आठ से छः से आठ मार्क या आठ से दस मार्क डेफिनेटली एप्टीट्यूड के लिए उतना तो दिया ही, हर साल का है वो। यस एप्टीट्यूड। और अगर आपने देखो, आपने जो प्रीवियस अभी जो, अ, एग्जामिनेशन हुई है पाँच और छः को, सो जैसे कि देखा आपने सीएस में एप्टीट्यूड मतलब बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन थे, ओके, सो डेफिनेटली इतने तो मार्क्स तो बनते हैं भाई, मैथ्स और एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड मिला के डेफिनेटली एक पूरा सेक्शन आपका बाईस से पच्चीस मार्क के लिए जाएगा ही जाएगा, ओके। और बताओ, और बताओ क्या कोई किसी के डाउट? सो खाने पीने के मामले में ये देखो एप्टीट्यूड, देखो ये चीजें जो है ना, मतलब, अ, पढ़ाने से तो आती है, लेकिन बहुत बार ये हम बोल सकते हैं कि ये जो एप्टीट्यूड है जो हमारे खून में होना चाहिए, क्योंकि इतने साल से हम मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, इवन इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स की भी बात करो तो हमने दो तीन साल तो पढ़ा ही है, राइट। और ये चीज़ें मतलब बाय डिफ़ॉल्ट आती है कभी-कभी, इस, इसके लिए कोई पढ़ाए या पढ़ा के पढ़ के प्रैक्टिस करके तो आनी है, लेकिन कभी-कभी वो आ जाती है।
राइट। सो वही मैं देखो प्रिपरेशन हार्ड वर्क करने के बाद देखो सब चीजें आपने कर दी, अब खाली आपको जाके वहाँ पे परफॉर्म करना है भाई। तो आपका यहाँ पे परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए, ओके, उसको इम्प्रोवाइज करने के लिए ये कुछ जो आप because you are the warrior भाई, आप योद्धा हो, ओके, भले वहाँ पे नतीजा कुछ भी हो जाए, लेकिन अल्टीमेटली GATE जैसे एग्जामिनेशन आप प्रिपेयर करते हो ना, तो मतलब उसके लिए हर एक जो भी, अ, इन्फ्लुएंसर है कोई भी पैरामीटर, राइट, तो उसके बारे में हमको एनालाइज और एनालिसिस करना ही पड़ेगा, ओके, सो दैट कि वहाँ पे अपना परफॉर्मेंस है जो है जो नेक्स्ट लेवल हमेशा हो जाए, राइट। मोस्ट, अरे यार अब मोस्ट इंपॉर्टेंट देखो, कल मैं और सोनू सर याद रखना मैकेनिकल के लिए, okay, what will be the good attempt, उसके बारे में हम चर्चा करने हम दोनों जरूर आने वाले हैं, ओके। मैं अपने टेलीग्राम चैनल में, अ, बता भी दूँगा, सोनू सर भी बता देंगे, कल हम एग्जैक्टली आप, आपको बता देंगे, कल, कल के टाइम में हम आएँगे, राइट, कि what will be the good attempt for the GATE 2022, तो उसके बारे में जरूर बात करेंगे। तो भैया ईट, ईट हेल्दी, बस आपको अच्छे से लाइट या फिर हेल्दी फूड आप ले लो, ओके, और अपने बॉडी को चार्ज फुल एनर्जेटिक रखो, ओके, सो दैट ये अप टू दिस 13 फरवरी तक भी भैया कोई ऐसी चीज खाने की वजह से, पीने की वजह से कुछ इम्पैक्ट आपके बॉडी के ऊपर, हेल्थ के ऊपर ना हो, राइट। चलो नेक्स्ट बात करते हैं भैया स्लीप की या फिर रेस्ट की, ओके। तो जैसे कि लोग बोलते हैं भैया मैं अभी आने वाले 4 दिनों में भैया पूरे 24 घंटे में से भाई 20 घंटे पूरा पढ़ लूँगा, बैठ के पूरा बैठक मार के कर दूँगा, राइट। सो अल्टीमेटली रहेंगे कितने घंटे आपके पास रेस्ट करने के लिए, राइट। सो भैया आपको ऐसी कोई भी हरकत नहीं करने की जिसकी वजह से नो डाउट आपने कर तो लिया, ओके, लेकिन ये बॉडी है भैया, अपनी बॉडी कहीं ना कहीं जवाब तो देगी ही। सो ये जवाब कहाँ पे देती है पता है, ऐसी चीजें जगह अगर आपकी रेस्ट प्रॉपर नहीं है, आपकी स्लीप प्रॉपर नहीं है, इस पर्टिकुलर 5-6 दिन की बात करूँ डेफिनेटली, तो वो वहाँ पे आपके एग्जामिनेशन हॉल में बिल्कुल सिली मिस्टेक जो होंगी ना, सिली सिली मिस्टेक, ये इस रेस्टलेसनेस वजह से आपके पास ये चीजें आएँगी, रेस्टलेसनेस, ओके राइट। सो अगर इन सिली मिस्टेक्स को अगर अवॉइड करना है, सिली सिली मिस्टेक्स, तो आप भैया rest properly, take the sleep properly, right. जो भी आने वाले ये दिन है, ओके, सो ऐसा नहीं कि पूरे रात रात पर जग के भाई मैं रिवीजन कर रहा हूँ या फिर कोई, अ, सॉल्व करते बैठा हूँ, कोई भी ज़रूरत नहीं। फिर से एक बार कर रहा हूँ, कह रहा हूँ भैया कि there is a no any miracle going to happen in this 5 days, मैं वही इन पाँच दिनों में कोई भी बड़ा जो इतने दिनों में नहीं हुआ तो ये चार भी दिनों में कैसे हो सकता है भाई? सो, जितना भी किया है वो भी इससे स्पॉइल हो जाएगा अगर ऐसी हरकतें की तो। तो प्रॉपर रेस्ट, क्योंकि अपनी भाई ह्यूमन बॉडी है, कहीं ना कहीं डेफिनेटली जवाब दे के रहेगी। सो जितनी भी इनफ आपको लगता है कि भाई मेरे लिए इतनी इनफ है, पाँच घंटे छः घंटे, ओके, उतनी तो प्रॉपर स्लीप, उतना प्रॉपर रेस्ट आपको जरूर लेना पड़ेगा भाई। ओके, सो राहुल क्या कहते हैं भैया, I have studied some topics from last two months but I am getting tension that should I clear cut off और not because I am third. See, फिर एक बार अगर, अगर आप कट ऑफ, कट ऑफ की बात कर रहे हो राहुल, तो डेफिनेटली ऐसी कोई हार्ड एंड फास्ट चीज़ है नहीं कट ऑफ को क्लियर करना। अगर खाली इन चार पाँच दिनों में खाली फॉर्मूलीज भी अच्छे से आपने रिवाइज कर लिए, खाली फॉर्मूलीज, क्योंकि GATE examination more than 85% जो क्वेश्चन है वो आपको न्यूमेरिकली आने वाले, जिसमें आपको फॉर्मूले लगने वाले, राइट। सो जो भी आपने नया भी किया है तो इस पर्टिकुलर, अ, चार दिनों में आप फॉर्मूले तो रिवाइज कर ही सकते हो अच्छी तरीके से, खाली अगर आप cut off clear, uh, cut off clearing की बात करते हो तो प्लीज। सो इसके लिए ज़्यादा इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, राइट। कट ऑफ क्लियर हो जाएगा खाली अच्छे से अभी इन तीन चार दिनों में फॉर्मूले रिवाइज, रिवाइज तो हो ही सकते हैं भाई, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हर एक चीज़ आप डेफिनेशन से जाना चाहते हो तो ये कोई ज़रूरी नहीं, खाली फॉर्मूलीज करो। Okay, if you just want to clear the cut off that is more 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 than enough, right. तो ये बल-, बिल्कुल, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरे ख्याल से लग रही थी भैया कि भाई डूज में आपके प्रिपरेशन के बारे में बात करूँ, आपको क्या खाना है क्या पीना है इसके बारे में बात करूँ, आपके रेस्ट के बारे में बात करूँ। ओके, सो प्रिपरेशन को, अ, हमने थोड़ा बहुत साइड में रखा है क्योंकि आप, मैं तो ये मान के चल रहा हूँ कि you are hundred and ten percent ready for the race. Okay, so बस ये जो एक्सटर्नल चीज़ है इसके बारे में ही बात करनी थी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ भैया, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ इन आने वाले तीन चार दिनों में, जैसे कि टेंशन आ रहा है भैया, अब ये नहीं सहन हो रहा है, राइट, नींद नहीं लग रही, कुछ भी खाना पीना छोड़ दिया, ऐसे भैया चीज़ें ठीक है, ये तो स्वाभाविक चीज़ें होती है। देखो जैसे एंजाइटी, राइट, एंशियस होना, राइट, टेंस होना, राइट, ये चीज़ें तो नॉर्मल है। हर एक कोई भी एग्जामिनेशन, इवन आप यूनिवर्सिटी के एग्जाम भी लेने जाओगे, नो डाउट लास्ट के आठ दिन में हम प्रिपेयर करते हैं, एक रात पहले प्रिपेयर करते हैं, फिर भी वो कहीं ना कहीं तो वो प्रेशर तो हर किसी ने झेला है भैया एग्जामिनेशन का। सो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो नॉर्मल चीज़ है। लेकिन इस पर्टिकुलर, अ, पीरियड में, ये तीन चार दिनों में डेफिनेटली भैया खुद को मोटिवेटेड रखना। ओके, कोई भी ऐसी व्यक्ति या लोग जिससे आपको लगता है भैया ये इसको देख के मेरा थोड़ा हिल जाता है भैया, थोड़ा ऐसे जो क्रिटिसाइज करने वाले लोग होते हैं ना कभी कभी रिश्तेदार, पड़ोसी, फ्रेंड, ओके, सो भाई उनको थोड़ा दूर ही रखो, उनसे आप दूर बच के रहना, ओके, सो दैट उनको देख के आपका दिमाग ना घूम जाए, राइट। सो बस आपको मोटिवेटेड खुद को रखना है। कैसे रख सकते हो, तो एक तो मैंने बताया ऐसे लोगों से थोड़ा दूर रहो, दूसरा पॉजिटिव साइड को देखना है अपने आप के प्रिपरेशन में, राइट। और सबसे इंपॉर्टेंट, हमको हमेशा अपने साथ we have to be with the positive thoughts. Positive thought भैया, जितनी भी प्रिपरेशन आपकी है भैया, एक्स परसेंट है, वाई परसेंट है, जो भी है, राइट, उस पर्टिकुलर प्रिपरेशन में मान के चलो कि भैया यस मेरी GATE इतने से क्लियर हुई, क्लियर हुई है अच्छे से। अगर मैं, मैं सोच रहा था कि भाई होगा या नहीं होगा, लेकिन हो गई। पॉजिटिव साइड देखो, मैं सेवेंटी एट्टी सोच रहा था, लेकिन मान के चलो भाई एग्जामिनेशन मेरी ऐसे मैंने फाड़ दी भैया, मैं एट्टी, एट्टी फाइव प्लस जा रहा हूँ, ओके, फ्यूचर में ऐसी कोई बड़ी अच्छी सी पीएसयू आ रही है मेरे, अ, करियर में, राइट। सो देखो सोचने में क्या जाता है भाई, अगर नेगेटिव ही सोचना है तो क्यों ना पॉजिटिव सोचे, राइट। पता है देखो पॉजिटिव सोच के मैं ऐसा नहीं बोलता कि पूरा हंड्रेड परसेंट टर्न अराउंड हो जाएगा गेम, नहीं, लेकिन भैया मान के चलो ना, इसके, इसके लिए थोड़ी पैसा लगता है, राइट। सो मोटिवेट रखना खुद को, उसके लिए मतलब इमेजिनेशन करो, अजम्पशन करो, जो भी करना है करो, ओके, लेकिन अपने आप को मोटिवेटेड रखो। ओके सर, मैं करना फायदा देगा या gradeup पैकेज या सर मेरे मॉक में पंद्रह बीस मार्क्स आ रहे हैं, I am getting fear to clear. अरे भैया मैं बोल रहा हूँ ना, लिख लेना सत्यम, अगर मॉक में पंद्रह से पच्चीस आ रहे हैं ना तो GATE में मैं बोल रहा हूँ फोर्टी, फोर्टी फाइव प्लस जाओगे आप, राइट। मॉक में अगर जेन्युइनली आपके ट्वेंटी फाइव तक आते हैं ना, मैं बात फिर से दोहरा रहा हूँ कि आपके मार्क्स जो है बहुत अच्छे, मतलब बहुत अच्छे, मतलब आपकी जो सोच है उससे तो अच्छे ही आएंगे, राइट। सो आप, आप मान के चलो फोर्टी, फोर्टी प्लस आप आराम से जाओगे। फिर से बोल रहा हूं भैया, मॉक को directly, direct one S to one proportion में कंपेयर करना छोड़ दो प्लीज, ये बिल्कुल भी वन एस टू वन नहीं चलता, ओके राइट। सो फिर से मैं वही देखो, ये मोटिवेशन मैं वही बोल रहा हूं, मॉक इतने सारे लोगों ने अपनी फैकल्टीज ने बताया होगा इससे पहले भी, ये मैं अकेला नहीं कि मैं यही बात कर रहा हूं, उसका लेवल डेफिनेटली वो जानबूझ के नेक्स्ट लेवल के थोड़े क्वेश्चन होते हैं, ओके, कि भैया आप स्ट्रेच कर सको, खुद के लिमिट को स्ट्रेच कर सको, आपके खुद की प्रिपरेशन को मतलब आजमा सको, राइट। ये मेन मकसद होता है। और हर एक अपनी इंस्टीट्यूट होती है ना, कोई भी आप मॉक जिसकी भी ले रहे हो तो एक होता है कि भैया में हम कैसे क्वेश्चन बना रहे हैं, how, how is our creation, तो वो एक चीज होती है, राइट। सो उसके लिए ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। देखो, देखो एमएसक्यू की बात करूँ ना तो आपने तो अभी जो, अ, पाँच या छह तारीख को हुआ है, आपने देखा ही होगा कि एमएसक्यू कैसे थे। सीएस में शायद कुछ नहीं थे। ओके सर, पीवाईक्यू और फॉर्मूला क्या करे बता, मैं वही बोल रहा हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, गेट बोले तो न्यूमेरिकल, गेट का दूसरा नाम न्यूमेरिकल बोलो तो भी चलेगा। पीवाईक्यू जब करोगे तो क्या खाली थियोरेटिकल चीजें देखने की जरूरत नहीं है, क्रिएशन देखो, क्वेश्चन को कैसे फ्रेम किया है देखो, फॉर्मूला कौन से कैसे लगाया है वो देखो, बस देखते चले जाओ। आपके पास लास्ट बीस पच्चीस साल के जो हो गए सॉल्व पेपर या सॉल्व क्वेश्चंस, डेफिनेटली बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, राइट। सो देखते चले जाओ बस। जो चीज आपने कई सपोज एक महीने में की थी, जब जब एग्जामिनेशन नजदीक आते तो वो वही चीज आप सात दिन में भी कर सकते हो। अब एग्जामिनेशन थोड़ी और नजदीक आए तो वही चीज आप एक दिन में भी कर सकते हो, और वो एग्जामिनेशन यहाँ पे आए वो चीज आप पंद्रह मिनट में भी कर सकते हो। ये अपने इंजीनियरिंग लोगों की पावर है भाई, राइट। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे टाइम मैनेजमेंट एक होती है, जैसे बोले गए कोई भी चीज आपको दे दी भाई तीस दिन में करनी, आप तीस दिन में करोगे। अगर बोले कि भाई तीन दिन में करनी है तो आप तीन दिन में भी करोगे, उसमें डरने की बात नहीं है भाई। ओके, वो हो जाएगा। और वो माहौल ही ऐसा होता है कि वो आपको वो करवा देता है चीजें। ओके, वो पूरा एक माहौल है ना, वो एक माहौल एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, राइट। सो वो अपने आप हो जाता है, उसके लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है कि भाई कैसे होगा क्या होगा, मैं पीवाईक्यू क्वेश्चन देखना है। आप खाली बुक तो खोलो, अपने आप आपको ही दिमाग आपको बताएगा तेरे को क्या चाहिए, राइट। छोड़ दो वो बात, राइट। सर अब टाइम कम है तो gradeup का पैकेज सॉल्व करना नहीं, नहीं कुछ नहीं भाई, अब टाइम गया, सॉल्व वगैरह सब कर दिया होगा, मैं तो कह रहा हूँ। प्रीवियस पीवाईक्यू एक बार निकाल दो, क्योंकि चार पांच दिन में, चार दिन तो है अपने पास, अपने पास चार दिन तो है, तो निकाल दो। पीवाईक्यू में फिर से बोल रहा हूँ, एक बार आंख के नीचे से उसको लेके जाओ। जैसे कि मैकेनिकल की बात करूं भैया, आप, हाँ एक बात मैं ब-, आपको बोलना, अ, भूल गया कि जो भी आपको पता है कि भैया ये मेरा बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट, मेरी स्ट्रेंथ है ये, सपोज कोई भी, सपोज फॉर एग्जांपल प्रोडक्शन, जैसे हमारी सब्जेक्ट की बात करते हैं प्रोडक्शन, किसी बंदे का प्रोडक्शन इंजीनियरिंग इतना जबरदस्त तरीके से उसने किया है, वो उसकी वो स्ट्रेंथ बन चुकी है पिछले एक साल में। ओके, अब उस स्ट्रेंथ को भैया सुपर स्ट्रेंथ बनाने का टाइम है।
मतलब क्या समझे कि भैया अब मैं जानता हूं कि प्रोडक्शन का जो सेक्शन है वो 20 या फिर इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग मिला के वो 20 22 25 मार्क का जो है, मैं बोलता हूं 95% मेरे मार्क उसमें फिक्स है, लेकिन एग्जामिनेशन प्रेशर, ये पूरा माहौल, इसकी वजह से वहां जाके कोई सिंपल अगर सिंपल प्लस या माइनस साइन में अगर फॉर्मूला लिखने के टाइम पे कंफ्यूजन आया तो भैया ये किस काम का मेरी स्ट्रेंथ। तो जो भी चीजें आपको लगती है कि जो आपकी स्ट्रेंथ है, कि आपको पता है इसके ऊपर अगर क्वेश्चन आया तो मैं उसको चुटकियों में सॉल्व करूंगा, लेकिन वहां पे भैया जाके ऐसे ना हो जाए कि कंफ्यूजन, अरे भैया ये क्या एग्जैक्टली फॉर्मूला था। तो अपनी स्ट्रेंथ को सुपर स्ट्रेंथ बनाने का ये एक समय है कि भाई ये है ना, मैं बोल रहा हूं ये मेरा स्ट्रॉन्गेस्ट एरिया है इस पर्टिकुलर सिलेबस में, तो उसमें मेरा एक भी मार्क नहीं जा, अगर नहीं जाना है तो भैया फिर एक बार, फिर एक बार उसको आग के नीचे से ले जाना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। वरना यहीं पे भैया ऐसा ही होता है, उस पर्टिकुलर टाइम में, इस प्रेशर में, उस 3 घंटे में प्लस और माइनस में कंफ्यूज हो जाते हैं लोग फॉर्मूले में, राइट। देखो नंबर पिछली बार कितने एमएसक्यू आए थे भाई? नो एमएसक्यू, राइट। मैं मैकेनिकल की बात कर, इस बार सीएस में कुछ नहीं आया, इलेक्ट्रॉनिक्स में कुछ थे, राइट। सो अब मान के चलो ना कुछ ना कुछ तो आओगे, ज्यादा से ज्यादा मान के चलो 4-5 बस, और कितने 4-5 मैक्सिमम 6, बहुत है, बहुत, more than enough, more, more than enough. Maximum जो है देखो एमसीक्यू और एनईटी, वो अपना जो एनईटी आप मान के चलो कि फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट होने के चांसेस हो सकते हैं और होंगे भी। सो, बस मेरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि जो भी आपकी स्ट्रेंथ है ना उसको सुपर स्ट्रेंथ करने का टाइम यही है भैया, क्योंकि अगर वहां पे आपको पता है कि भाई मैंने इत-, इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को इतना बढ़िया तरीके से किया था पिछले एक साल या 6 महीने, और भैया मैं अगर उसके ऊपर आए गए क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व नहीं कर पाया तो इससे बड़ा रिग्रेट उस आफ्टर दिस 3 आवर जब बाहर निकलोगे अपने आप को बोलते कभी माफ नहीं कर पाओगे, इस फीलिंग के साथ आओगे भाई। तो ये इंपॉर्टेंट चीज बहुत अच्छी तरीके से याद रखना, जो भी आपकी स्ट्रेंथ है उसको नेक्स्ट लेवल पे इस 3-4 दिन में लेके जाना ही है, क्योंकि वो आपका हक है। ओके, वो जो मार्क्स है आपको छीन के लेने हैं, राइट। एनएटी भैया, एनएटी को डील करने के लिए पता है आपको आपका देखो आपकी प्रिपरेशन, ओके, आपका प्रिपरेशन उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में जो भी कंसेप्ट्स, ओके, आपका प्रैक्टिस, ओके, और लास्ट बट नॉट लीस्ट वो जो तीन घंटे का जो प्रेशर हैंडलिंग है आपका, ओके, और उस प्रेशर हैंडलिंग में आप कैसा परफॉर्म करते हो, ये आपका डिसाइड करेगा सक्सेस रेशो, राइट। और जो कि मैं मानता हूं भैया, देखो भाई इंजीनियरिंग में हमने कितने सारे एग्जामिनेशन दिए, हर एक सेमेस्टर में एग्जाम देते थे भाई, और ऐसा भी नहीं था कि तीन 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 महीने दो दो महीने पढ़ते थे। पढ़ते होंगे डेफिनेटली, जो भी पढ़ते होंगे बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं मैक्सिमम अपनी कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ कि भैया ऐसा कभी किया है कि एक एक महीना पढ़े हम? ओके, धुरंधर तो लोग ऐसे एक एक रात में निकाल देते थे एग्जामिनेशन, या सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ कोई। सो एनएटी के लिए भैया देखो, एनएटी की सॉल्व करने के लिए आपके पास एक तो कंसेप्ट का बैकग्राउंड आपके पास होना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज। ओके, कंसेप्ट, उसके बाद फॉर्मूले को कैसे घुमा फिरा के इस्तेमाल करना है वो एक बार आप समझ गए ना तो भैया एनएटी वगैरह कुछ भी बड़ी बात नहीं है। ओके, और सबसे इंपॉर्टेंट जो भी आपने वर्चुअल कैलकुलेटर, कैलकुलेटर देखो सब कुछ चीज सही है लेकिन वहां पे कैलकुलेशन सही नहीं हो रही है तो क्या मीनिंग है बताओ। मैं, मैं ये मान के चलता हूँ कि हर एक ने वर्चुअल कैलकुलेटर्स का सही से इस्तेमाल करना सीखा है, उसके ऊपर प्रैक्टिस किया होगा अपने टेस्ट में वगैरह हर जगह पे। सो वो एक चीज अगर आपकी अच्छे हाथ में है तो एनएटी और ज्यादा आपके हाथ में आने की संभावनाएं बढ़ जाएगी डेफिनेटली। सो ये सब चीजें, right. So NAT definitely concept plus formulae plus your calculations, ये आपको हंड्रेड परसेंट उसके मार्क्स देके जाएगी, राइट। सो चलो उसके बाद डोंट्स की तरफ बढ़े जल्दी से, डोंट्स की तरफ भैया, डोंट्स की तरफ। सो डोंट्स में ये तो मैंने ऑलरेडी बताया भैया, कोई भी अब जैसे मैंने फिर से बोला कोई भी जादू नहीं होगी कि भैया, लेकिन फिर भी, फिर भी देखो मैं एक चीज आपके ऊपर छोड़ देता हूं, जो गट फीलिंग होती है ना, ये हर एक की अलग-अलग हो सकती है भैया। एक फील होती है कि भैया नहीं यार मैं ये अगर करूंगा ना ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है, क्योंकि मुझे इसका थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंस पता है और थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ और थोड़ा बहुत उसको मैं ब्रशअप करूंगा तो ये इसके ऊपर अगर क्वेश्चन आएगा तो डेफिनेटली मैं कर पाऊंगा। अभी भी ऐसा लगता है ना फीलिंग, ओके, तो ये आज या, या कल के दिन में उसको निपटा दो यार। गट फीलिंग है, ऐसा कोई टॉपिक या ऐसा कोई कंसेप्ट बचा है या मान मतलब आपको लगता है तो डेफिनेटली इसके ऊपर जो कि लगता है एक दो घंटे बैठ के हो जाएगी तो कर सकते हो, लेकिन हंड्रेड परसेंट मैं नहीं बोलता। मैं तो कहूँगा कि कोई भी नया टॉपिक की ज़रूरत यहाँ पे अभी करने की नहीं है, कोई नया फॉर्मूला नहीं चाहिए, कोई नई कंसेप्ट भी नहीं चाहिए।
बस जितना किया उसमें ही मुझे अब आगे उसको लेके जाना है नेक्स्ट लेवल पे। So avoid new topics, new formulae, okay, जो भी नया है वह छोड़ दो, राइट। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज भैया, आओ आपकी फिजिकल के ऊपर, ओके। जब भी बॉडी अच्छी रहेगी, स्ट्रेंथ अच्छी रहेगी, तभी दिमाग भी थोड़ा फ्रेश रहेगा और काम अच्छे से करेगा। सो, इस पर्टिकुलर समय में भैया कोई भी हेवी वर्क या कोई जाके उठा के गए फुटबॉल खेलने, क्रिकेट खेलने, कहाँ मोच आई, कहाँ गिर गए, भैया बहुत ही अपने पूरे इस बॉडी को संभाल के ले जाना है बाईस अपने तेरह बारह तारीख तक डेफिनेटली। सो कोई भी ऐसी एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी जिससे कोई आपका संतुलन हिल जाए भैया बॉडी का, ऐसे कुछ भी नहीं करना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है भैया। ये दिखने में आपको लगा भैया क्या कर, लेकिन बहुत ही बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, चीजें बहुत सिंपल है, लेकिन इसका इंपॉर्टेंस इस समय इतना हाई लेवल पे है ना, ओके, कि जो जिसने पूरा एक साल पीछा पिछले वाला एक साल घिसा है ना इसके लिए, वो इसका इंपॉर्टेंस जरूर जान लेगा भाई, राइट। सो ये एक्टिविटी, ऐसी कोई भी एक्टिविटी जिसकी वजह से बॉडी में कुछ भी चीजें गलत हो जाए, अवॉइड करनी, अवॉइड करनी नहीं। मैं जानता हूं कि नहीं जाओगे ऐसे कुछ करने के लिए, बट फिर भी एक छोटी सी आपको सलाह आप ले सकते हो, राइट, राइट। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज भैया, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता रहा हूं कि खुद का, खुद का comparison in terms of of course preparation. अभी के समय में वही कहूंगा मैं, प्रिपरेशन, ओके, या फिर कोई ये, ये टॉपर है भैया, ये ऐसा है, इसका प्रिपरेशन ऐसा है, ये इस लेवल का बंदा है, मैं कौन से लेवल का, ये कंपैरिजन भैया छोड़ दो, okay. You are the unique, God is the zero defect organiser. भगवान जो है जीरो डिफेक्ट ऑर्गेनाइजर है भैया, जीरो डिफेक्ट। कैसे? Because he has created every one of us the unique, uniqueness. हर एक बंदा यूनिक है भाई, राइट। सो डेफिनेटली कंपैरिजन, मतलब ये चीज लिखने के पीछे मकसद था कि भैया कंपैरिजन आपको पता रहता, मतलब आपके सर्कल में आपको पता रहता है कि भैया कौन कितने पानी में क्या कर रहा है, भैया मैंने क्या किया, उसने ये किया, मैंने ये नहीं किया, उसने ये बुक से पढ़ा, उसने इस कोचिंग से पढ़ा। छोड़ दो ये, ये चीजें कंपैरिजन की हो ही नहीं सकती, ओके। जितना यहाँ पे है आपके मुट्ठी में, जितना आपके दम था, आपने जितना करना था वो कर दिया है, ओके। जो भी चीजें अब छोड़ देनी है, बस नतीजे के ऊपर ज्यादा ध्यान देने की अभी जरूरत नहीं है। कंपेयर, ये, ये चीज लिखने का मेन मकसद है कंपैरिजन छोड़ दो और करना भी मत अभी कभी भी, ना तो अभी और ना तो कभी फ्यूचर में भैया, okay, because you are unique, right. So ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, राइट।
और दूसरी, कंपैरिजन नहीं करना और खुद को अभी फिलहाल लॉन्ग स्ट्रेच मत करो भाई, वेरी लॉन्ग स्टडी में अभी फिलहाल लॉन्ग स्ट्रेच मत करो, राइट। ओके, खुद को अभी लॉन्ग स्ट्रेच करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं पॉइंट, स्टडी में फिलहाल अभी ओके, वेरी लॉन्ग स्ट्रेच करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, राइट। और last but not least, very very important एक बात मैं लास्ट में कहना चाहूंगा इस पर्टिकुलर सेशन में, भैया ये एग्जामिनेशन है, ओके, और ऐसे बहुत सारे एग्जामिनेशन आपने पास्ट में दिए होंगे, फ्यूचर में दोगे, ओके। सो GATE 2022 it is not the ultimate examination of your life, यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज। भले आपका ये पहला अटेम्प्ट है, दूसरा अटेम्प्ट है, तीसरा, कोई भी दिक्कत नहीं, लेकिन ये ला जिंदगी की कोई लास्ट एग्जामिनेशन है नहीं, ओके। सो उसको एग्जाम एज ए एग्जाम की तरह ट्रीट करना, ओके। हार जीत अल्टीमेटली हर एक गेम का उसूल है, वो तो होके रहेगा, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना कि बे भाई इसके लिए लड़ा हूं, ओके। फिर से अजम्पशन जरूरी है कि भाई आपने कैसे काम किया है, ओके। ऐसा नहीं कि भाई हाँ दो चार दिन पढ़ा था ऐसे ही देने के लिए दे रहा हूँ, उनके लिए नहीं कह रहा ये बात कि जिसने अपने ज़िंदगी के ये पूरा ये 360 दिन दिए हैं या फिर 2 साल दिए, जो भी दिए हैं, हार्ड वर्क, मेहनत, डेडिकेशन से दिए हैं, सो डेफिनेटली ओके ये एग्जामिनेशन जो है ये लास्ट वाली एग्जामिनेशन नहीं हो सकती, ओके। आप एक वॉरियर हो, एक योद्धा हो डेफिनेटली, और उसमें जीत और हार मायने नहीं रखती, राइट, वो तो बात की बात है। लेकिन पॉजिटिविटी अगर है तो डेफिनेटली हम कहेंगे कि हम ज़रूर जीतेंगे, डेफिनेटली जीतेंगे, राइट। और GATE 2022 को मतलब फोड़ना है और फोड़ के रहेंगे, राइट। सो भैया ये लास्ट बात थी कि this is not the ultimate examination of your life, okay. Treat it as examination only कि भाई it is one of the examination. हाँ भाई आ, बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर मेरे डिपेंड है, नो डाउट होगी भी डेफिनेटली, नहीं तो क्या भाई दूसरा है ई एस ई सात दिन के बाद है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, राइट। एग्जामिनेशंस आते रहेंगे भाई, ओके। सो डियर स्टूडेंट्स, बताओ और कोई दिक्कत वाली बात या कोई डाउट है तो जरूर लिखना चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में, सो that मैं आपको आंसर कर सकूं, राइट। सो बताओ बताओ जल्दी से। सत्यम, किशन, किंग, मैथ्स और एप्टी देखो भाई, मैं मैं फिर से बता रहा हूँ ना, कुछ कुछ चीजें। हाँ, एक पॉइंट मुझे और एक यहाँ पे बोलना था कि जो भी बच्चों का ना एग्जामिनेशन सेंटर अपने सिटी से या फिर अपने जो आपकी जो जगह है रहने की वहाँ से अगर ऑफ कोर्स दूसरे सिटी में या शहर में है, तो मेरे ख्याल से आप एक दिन पहले ही कहीं जाके लॉज या होटल जैसी चीज़ बुक कर लो, राइट, सो दैट उस पर्टिकुलर डे में on the day of examination कोई भी दिक्कत ना आ जाए भाई आपके ट्रांसपोर्टेशन में वहाँ पे आपको रीच होने तक, राइट। सो ये एक मेरा बिल्कुल इम्पोर्टेंट सजेशन होगा कि एक दिन पहले कोई भी रिलेटिव हो, जो भी जो भी आप आ, कर सके, ओके ओके होटल या फिर लॉज बुक कर सके तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन एक दिन पहले जाके वहाँ पे स्टे करना बहुत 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 ज़रूरी है। Okay, on the day of day of examination मैं ट्रैवल करूँगा, मैं ऐसी प्राइवेट व्हीकल वगैरह ऐसी चीज़ों में शायद आ, नहीं जाना चाहिए मेरे ख्याल से। सो, एक दिन पहले अगर जाओ तो जाओगे तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ भैया, अभी बैठ के एक लिस्ट बनाओ, okay, make a list of the items that you are going to carry in the examination hall, okay, क्या क्या चीज़ें वहाँ पे अलाउड है, लेके जानी है, राइट। सो इसका एक छोटा सा लिस्ट बना के रखो टेबल पे, सो दैट बार बार आपको समझ में आए, आपको ध्यान में आए कि हाँ हाँ ये चीज़ें मेरे मेरे को करनी है, okay, before I enter into the examination hall, right, I have to carry this this things. So ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये नोट करके रख, रख, रखना कहीं तो भी, ओके। और बस अच्छे से जाना, कोई टेंशन अब लेने की ज़रूरत नहीं है भैया, ओके। जो भी करना था वो दे दिया, हाथ ऊपर करो और जिसको भी मानते हो उसको थोड़ा बहुत याद करना, ओके, बिफोर एग्जामिनेशन। जस्ट आपको रिलैक्स करने के लिए बोल रहा हूँ, जो भी आप कोई योगा चीज़ वगैरह कर सकते हो, डेफिनेटली आपको खुद को free, tense free, anxiety free रखने के लिए कर सकते हो तो डेफिनेटली करो, right. So this is all from my side. Any doubts you can ask me there in the chat box. So बस चीर देंगे, फाड़ देंगे, लिख देंगे इंजीनियर्स, ये तो करना ही है। चलो बताओ बताओ, सत्यम, कृष्णन, राहुल, एनएटी राहुल मैंने ऑलरेडी आंसर दे दिया राहुल को। मैथ्स एप्टी किंग, किंग को मैंने बताया मैथ्स और एप्टी के लिए देखो, अगर आपने अभी तक क्वाइट गुड अमाउंट में मैथमेटिक्स प्रैक्टिस किया, आपको कुछ क्वाइट गुड अमाउंट में मैथमेटिक्स आता है, ओके, एप्टी आपने, एप्टीट्यूड का मतलब है भैया उसको अलग से करने की जरूरत नहीं है।
ओके, अब किया है बस, that is more more than enough. अब कोई भी चीज करने की जरूरत, फिर से बोल रहा हूँ, कोई भी आपको लगता है फॉर्मुलीज, शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स, अभी जो टाइम है वो शॉर्ट नोट्स का ही है। कभी बात करेंगे शॉर्ट नोट्स कैसे बना सकते हैं, कैसे बनाए जाते हैं डेफिनेटली, लेकिन अभी जो आपने फिलहाल जो भी कर के रखे हैं बस वही काम आने वाले हैं और उसका ही उपयोग करना अभी का, अ, अपना प्राइम फंक्शन, अपना प्राइम एक्चुअली, अ, अ, काम है, right. Okay, so any, any query, any doubt आप पूछ सकते हो, चलो जल्दी से। So thank you, thank you so much guys for joining this session. Okay, और कल मैं और सोनू सर जरूर आएँगे live. So what can be the good attempt, okay, for this GATE 2022, उसके ऊपर चर्चा करने के लिए आएँगे। और मैकेनिकल इंजीनियर्स कल मैं आऊँगा सवा सात बजे, जिसमें डेफिनेटली ESE के लिए वो सीरीज अपनी चल रही है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, लेकिन मैं इंटेंशनली कुछ आधे क्वेश्चन GATE के लिए लेके आऊँगा अपने प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के लिए, क्योंकि मैंने पहला सेशन लिया था पार्ट 1, ये पार्ट 2 ESE के लिए है, लेकिन फिर भी GATE को जिसको भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग को प्रोडक्शन के लिए आना है तो डेफिनेटली कल, अ, सवा सात बजे अपने हिंदी यूट्यूब चैनल के ऊपर आऊँगा लाइव। ओके, और उसके बाद सोनू सर और मैं आएँगे, अ, गुड अटेम्प्ट के लिए। So thank you so much guys for joining the session. Please like the session, share the session, okay, and do not forget to subscribe our channel. Okay, that is our BYJU'S Exam Prep. This is GATE and ESE Hindi YouTube channel. Yes, जीत हमारी होगी और होके रहेगी, आमीन, राइट। सो इसी बात के ऊपर चलो डियर स्टूडेंट्स, फिर से एक बार सबको all the very best, all the very best. Okay, जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट।